नाइन्टीज के दशक में मुंबई में अंडरवर्ल्ड का बोलबाला था। बड़े बड़े अंडरवर्ल्ड डॉन मुंबई में बैठकर या दूसरे देश में बैठकर मुंबई में अपनी गतिविधियां चलाते थे। मुंबई के अंडरवर्ल्ड का नाम लेते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले नाम आता है Daudibrahim का, और उससे पहले 1960 से 80 के दशक के बेताज बादशाह मस्तान हैदर मिर्जा का, जिसे हम सुल्तान मिर्जा, Hazimastan और हसन मिर्जा के नाम से भी जानते हैं। अंडरवर्ल्ड माफिया की दुनिया में इन दोनों को छोड़कर भी कई और पॉपुलर नाम हैं जिन्होंने खुद की एक अलग पहचान बनाई और वो एक कहानी बन गई, लेकिन गुमनाम। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी शख्सियत की कहानी सुनाने जा रहा हूं जिसके बारे में आपने शायद ही सुना होगा, क्योंकि इनकी दास्तान इतिहास के पन्नों में कहीं खोकर रह गई या फिर इतिहास के पन्नों में शायद इनका जिक्र ही नहीं हुआ। जी हां, हम बात कर रहे हैं एक महिला अंडरवर्ल्ड डॉन की जिसका नाम था JenaBai Daruwali, जिसे उस समय का मशहूर अंडरवर्ल्ड डॉन हसन मिर्जा आपा या बड़ी बहन बुलाता था और Daudibrahim मासी बुलाता था, और दोनों ही जेनाबाई से मुश्किल की घड़ी में सलाह या मदद मांगने जाया करते थे। आप समझ सकते हैं कि क्या स्टेटस, क्या रुतबा रहा होगा इस शख्सियत का। आज की डेट में अगर उनकी कोई सीवी या रिज्यूमे बनानी होती तो कोई ऐसा प्रोफाइल नहीं बचता जो उनके एक्सपर्टीज कॉलम में जुड़ा नहीं होता। खुद के दम पर मुंबई में एक बिजनेस या धंधा शुरू करना और फिर उस धंधे के दम पर पूरी माफिया वर्ल्ड में अपना दबदबा बनाकर रखना छोटी बात नहीं है। माफिया के साथ अच्छे रिश्ते होने के बावजूद पुलिस महकमे में सभी लेवल्स पर जान पहचान रखना, जरूरत के समय अंडरवर्ल्ड और पुलिस दोनों का उससे मदद मांगना, या फिर सालों से गैंग वॉर से जूझ रही मुंबई के सभी गुटों में शांति का समझौता या पीस पैक्ट बनाना, हिंदू मुस्लिम दंगों को खत्म करने के लिए खुद का एक टास्क फोर्स बनाना, अपनी अंतिम घड़ी में खुद के बेटे के कातिलों को भी माफ कर देना, ये वो तमाम एस्पेक्ट सिर्फ एक ही इंसान के हैं जिन्हें हम JenaBai Daruwali के नाम से जानते हैं, और ये कहानी उन्हीं की है। ये कहानी उस समय की है जब मुंबई मुंबई नहीं बंबई या अंग्रेजी में बॉम्बे हुआ करती थी। आजादी के बाद जब पूरा देश दो टुकड़ों में बट रहा था, तब अपनी नई पहचान के स्ट्रगल में एक और परिवार दो हिस्सों में बट गया। जेनाबाई के पति ने पाकिस्तान जाने का फैसला किया, पर यह जेनाबाई को कतई मंजूर नहीं था। इसीलिए उसका पति उसे और उनके पांच बच्चों को छोड़कर अकेला ही पाकिस्तान चला गया। अपने बच्चों की परवरिश करने और घर चलाने के लिए जेनाबाई ने वो सारे धंधे और काम भी किए जो गैर कानूनी थे, क्योंकि उसके लिए अपने बच्चों का पेट भरना किसी भी बात से ज्यादा जरूरी था। उन धंधों के साथ साथ वो तस्करी या स्मगलिंग की दुनिया से भी जुड़ गईं और धीरे धीरे तस्करी के साथ साथ माफिया के सर्कल में रहते रहते खुद एक नामी mafia don भी बन गईं। उस समय वो शहर की इकलौती लेडी डॉन हुआ करती थीं।
एक ऐसी लेडी डॉन जिसका खौफ और शोहरत दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा था। उसने अपना स्टेटस इस कदर बढ़ा लिया था कि हसन मिर्जा जैसे बड़े डॉन भी उसे इज्जत देने लगे थे और हसन मिर्जा उसे अपनी बड़ी बहन बुलाने लगा था। ये वो दौर था जब मुंबई में अंडरवर्ल्ड शब्द का इस्तेमाल होता ही नहीं था। देश की आजादी के बाद इस शहर में छोटे बड़े माफिया और डॉन अपने काले धंधों का साम्राज्य फैला रहे थे। जेनाबाई ने अपने जीवन काल में न सिर्फ इस क्राइम की दुनिया को करीब से देखा बल्कि खुद इसे जिया भी। जेनाबाई ने दो जनरेशन के अंडरवर्ल्ड को मुंबई में पनपते और बड़ा होते देखा, एक हसन मिर्जा की जनरेशन और दूसरी Daudibrahim की। पर इन दोनों को और दूसरे गिरोह के डॉन को एक साथ बांधने वाली जेनाबाई ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि उस सिस्टम में वो एक ऐसे सांप को पालकर बड़ा कर रही हैं जो एक दिन मुंबई की ही खूबसूरती को डस कर चला जाएगा। और ठीक ऐसा ही हुआ। Daudibrahim ने उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई के बारह अलग जगहों पर बम धमाके करवाए, जिसमें ढाई सौ से भी ज्यादा मासूम लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। धमाकों के तुरंत बाद ही मुंबई फिर से हिंदू मुस्लिम दंगों का शिकार हुई और लगा मानो शहर की शांति के ऊपर एक लंबी अमावस की रात ने घेर लिया था। जेनाबाई जानती थी कि जाने अनजाने में उससे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी। जाहिर था कि दाऊद के साथ उसके पुराने रिश्तों की वजह से उसके ऊपर काफी उंगलियां उठेंगी। कैसे बाहर निकलेगी वो इस शक के घेरे से और किसने मदद की उसकी उस सबसे बड़ी मुश्किल की घड़ी में, ये जानेंगे हम जेनाबाई की पूरी कहानी में। हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे और क्यों एक ऐसी निडर औरत और शख्सियत जो देश की आजादी में योगदान देने के बाद मुंबई में शांति बनाए रखने में एक अहम भूमिका निभाने के बावजूद एक गुमनाम हस्ती बनकर रह गई।